पॉलिवुट की पॉपुलर एक्टरस करीना कपूर खान इन दिनों अपनी प्रेगनेंसी के चलती काफी चर्चा में बनी हुई है बीते कुछ दिनों पहले ही सैफली खान और करीना कपूर खान ने अपने फैंस को ये गुड न्यूज दी थी कि जल्द ही उनके घर एक नन्ना सा मेहमान आने वाला है और तब से सोचल मेडिया पर लगातार उनके फैंस उन्हें बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन इसी बीच करीना कपूर खान और सैफली खान की कई इंटरव्यूज भी वाइरल हो रहे हैं और साथ ही साथ अब तक सैफ और करीना ने कई बड़े स्टेटमेंट भी दिये हैं हाल ही में करीना का एक और बड़ा बयान सामने आया है पर यह बयान दिया है, उन्होंने अपने नन्ने तैमूर अली खान को लेकर। तैमूर अली खान पॉपुलर स्टार केट्स में से एक किने जाते हैं। हमेशा ही तैमूर अपनी क्यूटनेस से चलते हर किसी को दिवाना कर देते हैं। करीना एक परफेक्ट मा के तौर पर भी जाने जाती है। छिहां दोस्तों जानकरी के लिए आपको बता दें कि हाल ही में करीणा ने अपनी नन्नी तैमूर अली खान को लेकर कई बड़ी बातेंशेयर की हैं। करीना ने कहा है कि मुझे लगता है सभी को वही मिलता है जो वो डिजर्ब करता है और जो इसकी किस्मत में होता है ऐसा नहीं है कि तैमूर अली खान देश का सबसे बड़ा स्टार बनने वाला है भले ही वह इस देश में सबसे ज्यादा फोटोस किलिक किये जाने वाला मैं हमेशा यही कहना चाहूंगी कि मेरा बेटा अपने पैरों पर खड़े हो और अपना नाम खुद कमाए। मैं चाहूंगी कि उसे जो बनना है वो बने फिर चाहे वो सैफ हो या फिर पाइलेट या कुछ और। मैं बस यही चाहूंगी कि वेहे खूब आगे बढ़े, खुश रहे और यह जरूरी नहीं है क्योंकि उसके पैरेंट्स सकसेस्पुल हैं और वेहे भी सकसेस्पुल हो उसे अपनी जिन्देगी खुद बनानी होगी उसके पैरेंट्स इसमें उसकी मदद नहीं करेंगे। इस तरीके से करीना ने तेमूर अली खान को लेकर ये बड़ा खुलासा किया वेल फिलहाल करीना दूसरी बार प्रेगनेंट हैं और लगातार चर्चा बटोर रही हैं दूसरी प्रेगनेंसी को लेकर हमारी इस खास रिपोर्ट में दर्श को इतना ही तब तक के लिए आप देख करेए नेक्स्ट नाइन न्यूज